हेलो दोस्तों, यहाँ पर हम ले लिए हैं आधा कप बेसन। उसके बाद इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो हम थोड़ी सी हल्दी डालेंगे, आधा चम्मच से थोड़ा सा कम, एक पिंच गरम मसाला डालेंगे, थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डालेंगे, आप लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। और उसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे नमक, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। और जो हमारी डिश बनेगी ज़्यादा सॉफ्ट हो तो उसके लिए हमने यहाँ पर डाल दिए हैं दो चम्मच दही। दही से काफ़ी सॉफ्ट होगी। वैसे बेसन की जो चीज़ें बनाते हैं काफ़ी हार्ड होते हैं, लेकिन दही से काफ़ी सॉफ्ट बनेगी। और मसालों और दही को अच्छे से मिला लिए, उसके बाद नॉर्मल पानी से इसका एक डो लगा लेंगे। जैसे आटा गूंथते हैं वैसे इसका डो बनाएँगे। बहुत नरम भी नहीं, बहुत ज़्यादा टाइट भी नहीं। जैसे रोटियों का आटा लगाते हैं ना, उसी तरह से इनको अच्छी तरह से गूँथ लेंगे और इसका एक डो बना लेंगे। बेसन हाथों में बहुत चिपकती है तो आप यहाँ पर तेल घी की भी यूज कर सकते हैं। और देखिए इसका डो बन गया है। अब इसको कोई रेस्ट वगैरह नहीं करानी है, साथ के साथ बनाएंगे। तो हमने अपने हाथ को धो ली है, उसके बाद इसके हाथों से थोड़ी देर इसको मसल लिए हैं, मिला लिए हैं। उसके बाद हम इसमें दो पार्ट कर लिए हैं, दो पेड़े बना लिए हैं। जैसे रोटियां बनाते हैं उसको एक चकली पर लेंगे और जैसे रोटियां बनाते हैं वैसे इसको थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे। उसके बाद इसको सूखे आटा में, आप चाहें तो यहाँ पर तेल भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हम सूखे आटा में इसे लगा के कोट करके और इसको रोटियों की तरह बेलेंगे। रोटियों से थोड़ी सी मोटी बनाएंगे, रोटियां जितनी पतली नहीं रखेंगे, इसे थोड़ी सी मोटी बनाएंगे। तो देखिए अब ज़्यादा नहीं इसको बेलेंगे, थोड़ा मोटा ही रखेंगे। तो अब बस इतना ही बेलेंगे। अभी आपको दिखा देते हैं कितनी मोटी रखी है। जैसे हम मक्की वगैरह की रोटी बनाते हैं चावल के आटे का, वैसे ही रखी हूँ मोटी, इतनी रोटी मोटी चाहिए। तो अब इसको एक ले लेंगे चाकू, आप चम्मच से या किसी भी और चीज़ से शेप कट कर सकते हैं या आप अपनी पसंद के डिज़ाइन दे सकते हैं। मैं थोड़ा सा अलग बना रही हूँ तो मैं ऐसे ही सारे को कट कर लूँगी। अब काम ज़्यादा इजी हो जाता है, आप अपने मनपसंद की शेप दे सकते हैं जैसे आपको पसंद हो। तो ऐसे सारे कट कर लेंगे। अगर आपको रोटियां थोड़ी नहीं अच्छी लगी हैं, पूड़ियाँ जो हम बनाए हैं, तो आप ऐसे भी बना सकते हैं। और ऐसे काटना बहुत इजी हो जाता है, बहुत आसानी से कट जाते हैं। आप थोड़ा सा ऐसे करके कट करेंगे तो इजी हो जाएगी। तो देखिए ऐसा अपने हमने सारे कट करके रख लिए हैं। दूसरी तरफ हमने पानी रख दी थी दो गिलास गर्म होने के लिए। पानी अच्छे से गर्म हो गई। अब उसमें गर्म पानी में हमें डाल देंगे और इनको 10 से 12 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम, कभी हाई करेंगे कभी मीडियम करेंगे और इन्हें पकाएंगे ताकि पानी में अच्छी तरह से ये पक जाए। तो देखिए उबलने लगी। जब पानी उबलने लगी है तो ये अपने आप ऊपर आ रहा है, इसका मतलब ये धीरे धीरे पक रहा है। तो कभी हाई करेंगे कभी मीडियम करेंगे, ऐसे ही 10 से 12 मिनट के लिए इन्हें पका लेंगे। अच्छी तरह से जब पक जाएगी तो फिर हम इसे आपको दिखाते हैं। तो देखिए इसे पकते हुए बारह तेरह मिनट हो गए हैं, अच्छी तरह से पक चुकी है। अभी कट करके दिखा देते हैं। देखिए कट गई है और काफ़ी सॉफ्ट बनी। अब इसको एक छन्नी में छान लेंगे, पानी फेंकेंगे नहीं, पानी हम इसी में फिर यूज करेंगे। और यहाँ पर हम ले लिए हैं मसाले इसके। तीन मीडियम साइज़ के प्याज है, टमाटर, लहसुन, हरी मिर्च, अदरक। आप इसे ग्राइंड कर सकते हैं, चॉप कर सकते हैं, जो आपको आसान लगे। यहाँ पर हमने चार चम्मच दही ले ली, एक चम्मच जीरा डालेंगे, आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, थोड़ा गरम मसाला, हल्दी डालेंगे, लाल मिर्च डालेंगे और इन्हें अच्छी तरह से दही में मिला देंगे। टमाटर जो होते हैं वो बहुत खट्टे नहीं होते हैं आजकल के, तो खट्टेपन के लिए बेसन की सब्ज़ी में थोड़ी खटास अच्छी होती है, तो हम दही का यूज़ किए हैं और मसाले मिला के इन्हें साइड में रखेंगे। यहाँ पर हम कढ़ाई में दो चम्मच तेल डाल दिए, आधा चम्मच जीरा डाल दिए हैं, थोड़ी सी दालचीनी और तेज़पत्ते डाल दिए हैं, एक इलायची कूट के डाल दिए हैं। और जो टमाटर प्याज का हमने इसे ग्राइंड कर लिए थे, सारे एक ही में कर लिए थे, इनको डाल के अच्छी तरह से भूनेंगे जब तक कि प्याज टमाटर अच्छे से भून ना जाए। तो देखिए यहाँ पर सारे भून चुके हैं और इसे भूनने में तीन से चार मिनट लगे थे। तो प्याज टमाटर भून चुके हैं, जो दही वाले मसाले मिला के रखे थे, अब यहाँ पर उसको डाल देंगे और उन्हें अच्छी तरह से भूनेंगे। बेसन की सब्ज़ी जो होती है उसमें खट्टापन ज़्यादा ज़रूरी होती है, खट्टी थोड़ी सी खट्टी होती है तो ज़्यादा अच्छी लगती है। तो जो टमाटर है उसमें कोई खट्टापन नहीं होता है, तो इसीलिए हम डालें हैं। अगर आपके पास या आप दही नहीं खाते हैं या किसी वजह से, तो आप यहाँ पर थोड़ी सी आमचूर वगैरह ज़रूर डालिए। तो देखिए यहाँ पर मसाले भी भूनते हुए दो से तीन मिनट हो गए, मसाले अच्छे से भून गए। अब यहाँ पर हम थोड़ी सी पानी डालेंगे और मसालों को मिला लेंगे ताकि मसाले हमारे जले ना। अब यहाँ पे आप अपनी मनपसंद की जितना ग्रेवी रखना चाहते हैं उस हिसाब से पानी डाल सकते हैं। हमने यहाँ पर दो कप पानी डाल दिए हैं, दो गिलास पानी डाल दिए हैं। जैसे दो कप या दो गिलास जितना आप ग्रेवी रखना चाहते हैं उतना रखिए। अब उसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे नमक। नमक डाल के इन्हें तीन से चार मिनट के लिए ढक देंगे। अच्छी तरह से जब उबलेगी तब उसके बाद फिर हम ढक्कन हटाएँगे। तो देखिए इसे तीन से चार मिनट हो गए थे, अच्छी तरह से उबल रही है, मसाले वगैरह पक रहे हैं। अब यहाँ पर हम जो बेसन की बनाए थे उसे छन्नी से छान के रखे थे, ठंडी भी हो गई है, पानी भी निकल चुका है देखिए। तब यहाँ पर हम इस ग्रेवी में डाल देंगे और उसे तीन से चार मिनट इसके साथ पकाएंगे ग्रेवी के साथ, ताकि ग्रेवी गाढ़ी हो जाए और जो बेसन है उसके अंदर भी ये सारे मसाले वगैरह चले जाएं और जो ग्रेवी ज़्यादा है थोड़ी सी और भी गाढ़ी हो जाएगी। तो हमने इसे चार से पाँच मिनट के लिए रख दिए थे। बाद में हम आपको दिखा नहीं पाए थे क्योंकि उस समय हमारे पास कोई आया था तो हम उसमें वीडियो नहीं दिखा पाए थे, तो हम इसे दूसरे बर्तन में डाल दिए थे। अब यहाँ पर हम सर्व कर देंगे। तो देखिए देखने में कितनी यम्मी और कितनी tasty है। आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ खा सकते हैं।
और बेसन की सब्ज़ी बनाना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन ये तरीका बहुत आसान था और बहुत ज़्यादा सामान भी नहीं लगे थे, बन भी बहुत झटपट गया था। ऊपर से आप धनिया के पत्ते वगैरह डाल के सर्व कर सकते हैं। तो हमने नॉर्मली सर्व की, हमारे पास धनिया के पत्ते नहीं थे। इस समय वैसे बहुत कम ही मिलते हैं धनिया के पत्ते। तो यहाँ पर हम सर्व कर दिए हैं। देखने में कितनी यमी लग रही, खाने में भी बहुत tasty थी। और जब हम दही डाले से उससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा हुआ था। हम इसे चावल के साथ सर्व किए थे। आप इसे रोटी, चावल, पूड़ी किसी के साथ भी खा सकते हैं। खाने में भी बहुत tasty है। तो इस तरह से एक बार मेरे तरीके से बेसन की सब्ज़ी तो आप बहुत बार खाए होंगे, एक बार मेरे तरीके से बना के देखिए, बहुत tasty लगेगी। बनाना भी बहुत आसान है, बहुत ज़्यादा सामान भी नहीं लगा है और सबको पसंद भी आएगी। तो आप एक बार ज़रूर बेसन की सब्ज़ी इस तरह से बनाइए, खाइए, इंजॉय करिए और कमेंट करके भी बताइएगा आप लोग कि हमारे वीडियो बनाने का आपको तरीका कैसे लगता है।